Hello Friends, Welcome to Recipe of Health इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ Drumstick Leaves यानि Moringa Leaves या जिसे हिंदी में सहरजन की पतिया भी कहते हैं उसकी सबदी Friends क्या आप जानते हैं Drumstick Leaves के आश्यरेजनक Health Benefits क्या है इसे Superfood क्यों कहते है और Drumstick के पौधाय को Miracle Plant क्यों कहते है अगर नहीं तो इसे जानेंगे इस recipe के end में क्योंकि इसे जानने के बाद आप जरूर Drumstick Leaves को अपने आहार में शामिल करेंगे So let's look at the ingredients and we'll quickly start the recipe ये सबजी बनाने के लिए हमें सिफ पत्यों को लेना है इस तरह से खीचेंगे तो बड़ी आसानी से पत्ते निकलाते है सबजी के लिए ऐसे कोमल पत्ते अच्छे होते हैं क्योंकि वो जल्दी कुक और डाइजस्ट होते सारी पत्तियों को निकाल लिया है अब इसे नमक के पानी से अच्छे से दो लेते है सबजी बनाने के लिए एक बरतन में 2 टेबल स्पून तेल डालना है तेल हलका सा गरम होने के बाद उसमें 1 टेबल स्पून क्रश किया हुआ लसून गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करना है अब इसमें 2 हरी मेर्च के तुकड़े और एक कटा हुआ प्यास इनका कच्छा पन जाने तक फ्राइ करना है इसमें 1 टीश्पून हल्दी पाउडर डालके इसे भी प्यास के साल मिला लेती हूँ और अब हम डालेंगे 1 कप अंकुरित याने स्प्राउटेड मूंग और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं स्प्राउटेड मूंग नहीं है तो भीगाई हुई मूंग डाल भी डाल सकते हैं लेकिन हम सब जानते हैं कि स्प्राउटेड मूंग इस मोर हेल्दियर मूंग में half teaspoon नमक और half glass गरम पानी डालके इसे ढखकन रखके पका लेते हैं मूंग पक गया है अब इसमें drumstick leaves डालके अच्छे से mix कर लेती हूँ मूंग को पकाते वक हमने थोड़ा ही नमक डाला था अब और स्वादा नमक डालके सबको अच्छे से mix कर लेते हैं और रखकन रखके low flame पे सबजी को cook होने देते हैं आप देख सकते हैं इसके पत्ते soft हो गए है सबजी अपनी ही पानी में cook हो गई है और ये tasty सबजी खाने के लिए ready हो गई है फ्रेंड्स आप ये healthy और tasty recipe ज़रू ट्राइ कीजिए drumstick के पौदे के हर एक पार्ट यानि इसके फरल, फूल, पत्ते, छाल सबी में विशेश और शदी गुण होने की कारण बहुत सारी अलग-अलग दवाईयों में यूज किया जाता है और इसलिए इसे miracle plant भी कहते हैं और इसके पत्ते तो सबसे ज़ादा nutritious होते है drumstick leaves multi vitamin और protein का बहुत ही अच्छा source है और इसकी nutritional facts जानेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे क्योंकि drumstick leaves में 7 गुना जदा vitamin C होता है as compared to orange 4 गुना जदा calcium होता है दूद के तुलना में गाजर से भी 4 गुना जदा vitamin A इसमें होता है केले से भी 3 गुना जदा potassium और दो गुना जदा आयन होता है पालक की तुलना में और इसके health benefits देखे जाए तो drumstick leaves immunity और हीमोगलोबिन बढ़ाता है आखों के लिए और kidney के proper function के लिए लाबदायक है हड़ियों को healthy रखता है और इतना ही नहीं high blood pressure को भी कम करता है शरी में sugar की level को balance रखता है इसमें antioxidant होने के कारण cell को damage होने से बचाता है तो देखा जाए तो drumstick leaves overall health और energy को boost करता है highly nutritious और बहुत सारे health benefits होने के कारण इसे super food माना जाता है विदेशों में इस पे research होने के बाद और इसके benefits समझने के बाद drumstick leaves को powder या tablet form में बेचा या खरिदा जा रहा है लेकिन हमारे इंडिया में ये easily और freshly available है तो हमें इसे ज़रू खाना चाहिए Friends अगर आप चाहते हो कि drumstick leaves की और भी कुछ recipe या उसे consume करने के तरीके मैं आपके साथ share करू तो प्लीज मुझे वीडियो की नीचे कमेंट करके बताईए इस वीडियो के माद्यम से drumstick leaves का importance बताना और उसका awareness बढ़ाना मेरा intention है वीडियो helpful लगा है तो ज़रू लाइक और शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब वीडियो देखने के लिए धन्यवाद